अगर आप प्राथमिक स्तर के शिक्षक भर्ती का वेट कर रहे हैं तो आपके लिए एक अच्छी खबर है। एक राज्य सरकार के द्वारा अस्सी हज़ार पदों पर शिक्षक भर्ती का रास्ता साफ कर दिया गया है। किस राज्य में ये होगी भर्ती, और बहुत से अभ्यर्थियों को ये शिकायत रहती है कि उत्तर प्रदेश की शिक्षक भर्ती से संबंधित खबरें ही यहाँ पर प्रकाशित की जाए। यहाँ पर मैं बता दूँ कि अगर आप उत्तर प्रदेश के भरोसे बैठे रहेंगे तो आने वाले दो से चार साल और ज़्यादा बेरोजगार बैठे रहेंगे। तो ज़रूरत इस समय ये है कि जहाँ पर आपको मौके मिल रहे हैं, जिस राज्य में मौके मिल रहे हैं, वहाँ की शिक्षक भर्ती में सम्मिलित होकर के कम से कम अपनी बेरोजगारी को दूर करिए। उसके बाद भविष्य में उत्तर प्रदेश में आने के बहुत सारे मौके मिलेंगे जब भर्तियाँ आएंगी। अभी जिस भी राज्य में आपको मौका मिल रहा है वहाँ पर आप आवेदन जरूर करें। अंत तक जरूर बने रहेगा इस वीडियो के साथ बिना किसी पार्ट को स्किप किए हुए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। ये भर्ती बिहार राज्य में आने वाली है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, अगस्त में अस्सी हजार शिक्षकों की बहाली, ऑनलाइन जमा होंगे आवेदन, विभाग ने 27 जुलाई तक रिक्तियों की मांगी सूची। यहाँ पर आप देख सकते हैं, वहाँ के जो शिक्षा मंत्री हैं उनके द्वारा ये कहा गया है कि अभी छठे चरण में शिक्षकों की नियुक्ति अंतिम प्रक्रिया में है। इसमें जितने शिक्षकों के पद खाली रह जाएंगे उन पदों को भी सातवें चरण की नियुक्ति प्रक्रिया में शामिल किया जा रहा है। सातवें चरण की नियोजन प्रक्रिया अगस्त में सुनिश्चित करने के निर्देश अफसरों को दिए गए हैं। यहाँ जो छठवां चरण था उससे लगभग अड़तालीस हज़ार पद खाली हैं और सातवें चरण में इकतीस बत्तीस हज़ार पद आ, खाली होने का अनुमान है, तो दोनों को जोड़ करके लगभग अस्सी हज़ार पदों पर यह भर्ती प्रक्रिया प्रारंभ हो सकती है, जिसके लिए अधियाचन सत्ताईस जुलाई तक अपलोड कर दिए जाएंगे और उसके तुरंत बाद ये भर्ती प्रक्रिया प्रारंभ हो जाएगी। इसके अलावा सेंट्रल लेवल पर केंद्रीय विद्यालय संगठन में कितने पद रिक्त हैं, इसके संदर्भ में एक आरटीआई के माध्यम से सूचना मांगी गई थी। दिनांक 25 मई 2022 को ये आरटीआई के माध्यम से सूचना प्राप्त हुई है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। यहाँ पर प्रश्न पूछा गया था, how many vacancies of PGT, TGT and PRT are vacant in various KVS, give detailed answer with each post mentioned in it. तो यहाँ पर ये जानकारी दी गई है केवीएस की तरफ से कि पीजीटी पोस्ट के लिए 1942 पद खाली हैं, टीजीटी के लिए अड़तीस सौ पचास पद खाली हैं, पीआरटी के लिए यानी प्राइमरी स्तर के शिक्षक के लिए चार हज़ार तीन सौ बाईस पद खाली हैं। वहीं अगर बात करें उत्तर प्रदेश में बेसिक शिक्षा विभाग में शिक्षक भर्ती की, तो लगातार बेसिक शिक्षा के अधिकारियों के द्वारा लीपा पोती ही किया जा रहा है। जिस प्रकार से आपने देखा होगा कि विधानसभा में माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री जी के द्वारा जो आंकड़े प्रस्तुत किए गए हैं उसके अनुसार अभी जो छात्र शिक्षक अनुपात है वो छब्बीस अनुपात एक का है, जो कि पूर्ण हो चुका है, क्योंकि मानक तीस अनुपात एक का है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश बीजेपी के द्वारा एक ट्वीट करके जानकारी दी गई है, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। पिछली सरकार के सत्तर वर्षों में शिक्षा विभाग ने छः लाख सैंतीस हज़ार प्राथमिक विद्यालय बनाए गए थे। ये सत्तर साल का आंकड़ा दिया गया है इनके अनुसार। और मोदी सरकार के आठ साल के कार्यकाल में छः लाख तिरपन हज़ार प्राथमिक विद्यालय बने हैं। यूनिवर्सल एजुकेशन की दृष्टि से हम आगे बढ़ रहे हैं। उत्तर प्रदेश की वर्तमान सरकार अपने पिछले कार्यकाल में ऐसे परिषदीय प्राथमिक विद्यालय जहां पर बच्चों की संख्या 30 से कम थी, उसको बंद करके वहां के बच्चों को एक किलोमीटर के आगे जो अगला स्कूल पड़ेगा परिषदीय प्राथमिक विद्यालय में, उसमें रजिस्ट्रेशन कराने के आदेश दिए गए थे। तो यहाँ पर सैकड़ों की संख्या में परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों को बंद किए गए थे और जो आंकड़े प्रस्तुत किए जा रहे हैं कि आठ साल में छः लाख तिरपन हज़ार परिषदीय प्राथमिक विद्यालय बनाए गए हैं, ये पूरे देश भर के आंकड़े हैं, ना सिर्फ उत्तर प्रदेश का है। और आंकड़ों से किस प्रकार से खेलना है, ये राज्य सरकार हो या फिर केंद्र सरकार हो, भली भांति जानती है। आप लोगों ने देखा होगा आरटी एक्ट के मानक के अनुसार किस प्रकार से आंकड़े प्रस्तुत किए गए हैं उत्तर प्रदेश में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।